हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो Kajal Pregnancy Point। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है प्रेगनेंसी के दौरान नींद कम आना या फिर ज़्यादा आना क्या लड़का और लड़की को संकेत देता है? अगर फ्रेंड्स आपको अपनी प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा नींद आ रही है तो आपके गर्भ में पलने वाली संतान लड़की होगी या फिर लड़का होगा। अगर आपको बहुत कम नींद आ रही है तो उससे भी आप कैसे जानेंगे? तो फ्रेंड्स, आपने अपनी प्रेगनेंसी में नोट किया होगा कि कई महिला ऐसी होंगी कि जिनको ऐसा लग रहा होगा कि बस मैं पलंग पे लेटते ही जो है ना वो सो जाती होंगी और इतनी गहरी नींद आती होगी कि ऐसा लगता होगा कि, कि मैं कितने घंटे से सो रही हूँ। और बहुत सारी महिला ऐसी होंगी कि जिनको इतना काम करने के बाद भी और पूरा दिन में जो है ना काम करने के बाद भी जो है ना रात को नींद नहीं आती होगी। वो रात को दो ढाई बजे तक जो है वो जग रही होती हैं कि मुझको नींद क्यों नहीं आ रही है। तो इसके पीछे का क्या कारण है? क्या सच में इससे हम पता लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी? इसके पीछे हमारे बड़े बुज़ुर्गों की क्या राय होती है? और मेरी प्रेगनेंसी के दौरान मुझको नींद कम आती थी या फिर ज़्यादा आती थी? अगर आपको भी ये जिज्ञासा है जानने की फ्रेंड्स के गर्भ में होने वाली संतान का इससे पता लगता है, तो इस वीडियो को आप पूरी ज़रूर देखना ताकि आपको पता लग सके कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश ज़रूर करूंगी कि जिस किसी ने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना। उससे क्या होगा, हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आएगी और आप मेरी वीडियोस को देख सकते हो। तो फ्रेंड, बात कर लेते हैं कि प्रेगनेंसी में ज़्यादा नींद आने से कैसे पता लगेगा कि गर्भ में पलने वाली जो संतान है वो एक लड़का है या फिर एक लड़की है। तो फ्रेंड्स, हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बोला करते हैं कि जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा नींद आती है तो उनको बेबी गर्ल होने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। और वहीं पे वो ये बोलते हैं फ्रेंड्स कि अगर गर्भवती महिलाओं को जो है वो कम नींद आ रही है, ठीक है, मतलब कि नॉर्मली नींद आ रही है, ज़्यादा नहीं आ रही है, तो आपको Baby Boy होने के ज़्यादा चांस होते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने बहुत सारी महिलाओं को देखा होगा कि जिनको पलंग के ऊपर लेटते ही बहुत गहरी नींद आ जाती है तो उनको जो है बेबी गर्ल होने के ज़्यादा चांस आते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, अगर आपको नींद बिल्कुल भी नहीं आ रही है तो आपको Baby Boy होने के ज़्यादा चांस होते हैं। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स कि हमें जो है ना, मैंने अपनी प्रेगनेंसी में क्या चीज़ नोटिस किया था वो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मुझे मेरी प्रेगनेंसी के दौरान ज़्यादा नींद आती थी या फिर कम नींद आती थी, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपकी होने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। तो फ्रेंड्स, एक से लेके तीन महीने के बीच में मुझे मेरी प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती थी और नींद भी बहुत ज़्यादा आती थी।
और चौथे महीने के बाद जो है फ्रेंड्स मुझे नींद जो है वो नॉर्मल हो गई। तीसरे महीने तक फ्रेंड्स मुझको ऐसा लगता था जैसे कि फ्रेंड्स रात को पूरी रात मैं सोती थी आराम से और सुबह उठ के थोड़ा सा काम किया। अगर मेरा काम नौ बजे ख़त्म हो जाता है तो मैं नौ बजे एक घंटा सो जाती थी दस बजे तक, और अगर मेरा काम आठ बजे ही ख़त्म हो जाता था तब मैं आठ बजे ही सो जाती थी काम करके, क्योंकि फ्रेंड्स इतनी नींद एक से लेके तीन महीने के बीच में आ रही थी। तो फ्रेंड्स मैंने जब अपने गूगल में पढ़ा था तो ये भी स्टडी की थी फ्रेंड्स कि अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान ज़्यादा नींद आ रही है तो वो मिसकैरेज का संकेत भी आपको देता है। तो फ्रेंड्स मैंने इस बारे में जो है वो डॉक्टर से राय ली थी कि प्रेगनेंसी के दौरान मुझको इतनी नींद क्यों आ रही है। तीन महीने के बीच में मुझे बहुत नींद आ रही थी और चौथे महीने से जो है वो ठीक हो गई थी। मैंने ये खुद बा, बात जो है नोटिस की थी। आप भी जो है ना ये बात देखना, ठीक है। अगर आपको फ्रेंड्स चौथे महीने में नींद जो है वो नॉर्मल हो जाती है तो ये बात आम होती है, क्योंकि मुझे डॉक्टर ने समझाया था कि बेटा एक से लेके तीन महीने के बीच में हमारे बच्चे की जो विकास है वो बहुत तेज़ी से हो रहा होता है, सारे अंग जो है वो बहुत तेज़ी से बन रहे होते हैं, बहुत उनका सिर्फ विकास होना जो है वो बढ़ना मतलब कि उसका भारीपन होना जो है वो बाद में होता रहता है, मगर सारी चीज़ें जो है एक से लेके तीन महीने के बीच में जो है बच्चे की बन रही होती है, इसलिए माँ को बहुत ज़्यादा थकान होती है, माँ को बहुत ज़्यादा जो है वो नींद आती है। तो इसके पीछे का कारण ये होता है फ्रेंड्स। और मिसकैरेज कब होता है फ्रेंड्स कि आपको जो है पेट के निचले हिस्से में दर्द हो रहा है और आपको नींद आ रही है, जैसे कि आपको पीरियड्स आते हैं उस दौरान जो है अगर एक से लेकर तीन महीने के बीच में ऐसा हो रहा है आपके साथ में तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। फिर आपको लड़का और लड़की के बारे में जो है वो नहीं सोचना चाहिए। अगर आपको ये जानने की सच में जिज्ञासा है फ्रेंड्स कि लड़का और लड़की कैसे पता लगेगा नींद से, तो फ्रेंड्स आपको अगर चौथे महीने के बाद भी, चौथे महीने के बाद फ्रेंड्स मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गई थी, मुझे खुद नहीं पता लगता कि मुझे प्रेगनेंसी है या फिर नहीं है। मैं कभी-कभी भूल भी जाती हूँ कि मैं प्रेग्नेंट थी या फिर नहीं थी। तो फ्रेंड्स अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि चौथे महीने के बाद जो है आप एक्टिव हो गए हैं तो ये आपको एक Baby Boy का बहुत बड़ा संकेत देता है। और अगर आपको चौथे महीने के बाद भी अपनी नींद आ रही है, आपको थकान हो रही है, आप बहुत ज़्यादा आलसपन आपके अंदर भर गया है, तो ये कहा जाता है कि आपकी होने वाली संतान जो है वो एक बेटी होगी। ये फ्रेंड्स आपने भी बात सुनी होगी और मैंने भी सुनी थी, और ये बात मैंने बहुत ज़्यादा लोगों पे आजमाई भी है कि जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा आलस आता है, बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है, बहुत ज़्यादा नींद आती है, मतलब कि सुस्ती उनके अंदर रहती है, हमेशा ऐसा मन लगता है कि जल्दी से काम करूँ और सो जाऊँ, ऐसे लगता है मतलब पलंग पे से उठने का मन ही नहीं करता है, तो उन महिलाओं को देखा है मैंने भी कि बहुत ज़्यादा जो है वो लड़की होने के चांस होते हैं।
वहीं पे अगर महिला जो है प्रेगनेंसी के दौरान चौथे महीने के बाद एक्टिव रहती है, जल्दी काम करना, नींद टाइम से आना, प्रॉपर नींद लेनी, तो उससे जो है उनको लड़का होने के ज़्यादा चांस होते हैं। बट फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहती हूँ, प्रेगनेंसी के दौरान नींद एक ऐसी चीज़ होती है जो हमारी प्रेगनेंसी को बहुत हेल्दी और हैप्पी बनाती है। तो आपको जो है ना आठ घंटे की रात को नींद लेनी चाहिए और दो घंटे की दोपहर में आपको ज़रूर सोना चाहिए। इससे फ्रेंड्स आपके अंदर अच्छे हार्मोन्स क्रिएट होंगे और आपकी प्रेगनेंसी जो है वो हैप्पी और हेल्दी रहेगी। अगर हमारी प्रेगनेंसी हैप्पी और हेल्दी रहेगी तो उससे हमारे बच्चे का शारीरिक और मानसिक विकास अच्छा रहेगा। फ्रेंड्स, आपने अधिकतर देखा होगा बहुत सारी महिलाओं की नींद पूरी नहीं होती है, जिनको, जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा टेंशन होती है, जो पूरी पूरी रात पूरे पूरे दिन जो है टीवी में या मोबाइल में लगी रहती है, तो उनको जो है वो नींद नहीं आती है। जब नींद नहीं आती है फ्रेंड्स, रात भर आप मोबाइल में लगे रहते हो और जब सुबह पाँच बजे उठने का टाइम होता है तब आपको बहुत ज़्यादा जो है वो नींद आती है और उस टाइम पे आपको उठना पड़ता है। अगर आपकी सेकंड प्रेगनेंसी है तो आपका बच्चा जो है फर्स्ट वाला वो स्कूल जा रहा होगा, आपका हस्बैंड जो है मतलब कि वो ऑफिस जा रहे होंगे, तो इसलिए जो है उनका खाना नाश्ता बनाने के लिए आपको उठना पड़ता होगा और उस टाइम पे आपको बहुत ज़्यादा आलस आता होगा कि मैं कैसे उठूं। तो आपको अपनी नींद जो है वो पूरी ज़रूर करनी है। जब आपकी नींद पूरी नहीं होती है तो आप पूरे दिन आपके सर में दर्द बना रहेगा, हल्का हल्का आपको चिड़चिड़ापन लगा रहेगा, आपको कुछ करने का मन नहीं लगेगा, तो इससे आपके बच्चे के ऊपर इफ़ेक्ट पड़ता है। तो इसलिए आपको प्रेगनेंसी में प्रॉपर नींद लेनी चाहिए और कोई भी तनाव नहीं लेना चाहिए, अपने आप को खुश रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, नींद जो अगर बहुत सारी महिला ऐसी होती है कि जो मोबाइल भी नहीं देख रही हैं और टीवी भी नहीं देख रही है, बट उनको भी नींद नहीं आती है, ऐसे भी बहुत सारी महिला होंगी। तो फ्रेंड्स, उस चीज़ के लिए आपको क्या करना चाहिए कि अपने एक बार डॉक्टर से राय लेनी चाहिए, क्योंकि जिन महिलाओं को दिमाग में टेंशन होती है फ्रेंड्स, वही बातें सोच सोच के आपको बहुत दिमाग में सोचते रहते हो और वही बातें जो है वो चलती रहती है, जिसके कारण भी आपको नींद नहीं आती है। फ्रेंड्स, ये बात मैंने खुद नोट की हुई है। अगर हमको थोड़ी सी भी घर में कोई टेंशन हो जाती है तो वही बात हमारे दिमाग में घूमती रहती है, जिससे हमारा खाना पाना नींद वींद सब कुछ छूट जाती है। अगर आपको गहरी नींद लेनी है फ्रेंड्स, तो अपने पैरों के तलवों को धो के रात को और उसके ऊपर हल्का गुनगुना सरसों के तेल से मालिश करके और अपनी पिंडलियों की मालिश करके आप अगर सोएंगे ना फ्रेंड्स, तो आपको बहुत ही गहरी नींद आएगी, जिससे आपके शरीर भी अच्छा रहेगा, आप भी हेल्दी उठोगे सुबह उठ के और आपके होने वाली संतान भी बहुत ही एक्टिव और हेल्दी रहेगा। क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखते हुए अगर अपने अपने प्रेगनेंसी को एंजॉय किया है तभी आपकी जो प्रेगनेंसी है वो हेल्दी और हैप्पी रहेगी, नहीं तो आपके अंदर कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशन आता रहेगा। ऐसी और जानकारी देखने के लिए फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना अगर अभी तक आपने नहीं किया है।
उम्मीद करती हूँ आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। फ्रेंड्स, कमेंट्स बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखना। माता रानी सभी की मनोकामना पूरी करे और प्लीज़ आप एक लाइक ज़रूर किया करो, मुझे आपके एक लाइक से बहुत ज़्यादा उम्मीद होती है, तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बाय बाय, टेक केयर, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।